सुंदरबन के एक jungle में दो सहेलियां रहा करती थीं। एक का नाम रानू चिड़िया था और एक का गोरी कौवी। गोरी कौवी का एक बेटा भी था राजू कौवा, जबकि रानू चिड़िया की कोई भी संतान नहीं थी। वो दोनों सहेलियां बाजार में जाकर चूड़ियां बेचा करती थीं। रानू चिड़िया के पास कोई भी संतान नहीं थी, लेकिन उसे भगवान पर भरोसा था, इसलिए वो खुश रहती थी। हर बार की तरह इस बार भी दोनों के पति घर आए। गोरी कौवी का पति कालू कौवा सामान लेकर आया था। जब वो घर आता है तो उसका बेटा उसे देखकर कहता है, पापा आप आ गए, मेरे लिए क्या लेकर आए हो? बेटा तेरे लिए मैं खिलौने लाया हूँ।
हाँ, पूरा बिगाड़ के रख दो इसे, क्योंकि तुम्हें तो झेलना नहीं पड़ता। तुम तो महीने में एक बार घर आते हो और पूरे महीने मुझे ही झेलना पड़ता है।
अरे तुम तो आते ही भड़क रही हो।
मैं नहीं भड़क रही, जो सच है वही बता रही हूँ।
अच्छा, तुम नहीं भड़क रही हो तो तुम इतनी गुस्से में क्यों हो?
कैसे करूँ मैं, पूरे घर का खर्चा मुझे चलाना पड़ता है। मुझे ही पता है कि मैं कैसे घर का खर्चा चला पाती हूँ। एक तो मेरी चूड़ियाँ नहीं बिकती और उस रानू को देखो, जाती उसकी सारी चूड़ियाँ बिक जाती हैं और वो खुश रहती है।
वो तुम्हारी बचपन की सहेली है, फिर भी तुम उससे इतना क्यों जलती हो? वो खुश रहे तो तुम्हें भी खुश रहना चाहिए।
ऐसी क्या बात है जो तुम उसकी तारीफ कर रहे हो?
तुमसे तो बहस करना ही बेकार है। ये कहकर गोरी कौवी वहां से चली जाती है और कालू कौवा भी चुप हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ रानू चिड़िया का पति भी घर आ जाता है। वो उसके लिए चूड़ियां लाया था।
आ गए जी आप, ये लीजिए पानी पियो।
रानू ने अपने पति को पानी दिया, तब उसका पति उससे कहता है, रानू तुम्हें मुझे ये बताना है कि इस बार भी मैं पैसे नहीं बचा पाया।
तो क्या हुआ जी, कोई बात नहीं।
मुझे तुम्हारे लिए हार लाना था जो तुम कब से लेना चाह रही हो, लेकिन मैं नहीं ला पाया।
इस बार तो मैंने भी कम पैसे कमाए हैं, क्योंकि जिन लोगों के पास पैसे नहीं थे उन्हें मैंने फ्री में ही चूड़ियां दे दी।
ये तो तुमने सही किया, इस बार मैं पक्का पैसा बचा पाऊंगा और तुम्हारे लिए हार लेकर आ पाऊंगा।
हमसे जितना हो सके उतना हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए, क्योंकि हमारे पास कोई बच्चा तो है नहीं, तो हम इतने पैसों का क्या करेंगे।
रानू अपने पति से बातें करने लगी, लेकिन उसने अपने पति पर बिल्कुल भी गुस्सा नहीं किया, बल्कि मुसीबत में उसका साथ दिया। तभी रानू चिड़िया का पति रानू से कहता है, रानू मुझे बहुत भूख लगी है, अगर घर में कुछ खाने के लिए हो तो तुम मुझे दे दो।
नहीं जी, घर में तो खाने के लिए कुछ भी नहीं है, भूख तो मुझे भी लगी है, लेकिन तुम चिंता मत करो, मैं पड़ोस के मिट्टू तोते के घर से कुछ खाने के लिए मांग लाती हूँ।
ये कहकर रानू चिड़िया मिट्टू तोते के घर भोजन मांगने के लिए जाती है। उस समय बहुत तेज बारिश हो रही थी। वो वहां पहुंचकर उसे आवाज लगाती है,
मिट्टू तोते भैया, अरे ओ मिट्टू तोते भैया, मैं और मेरे पति बहुत भूखे हैं और मैं बारिश की वजह से भोजन भी लेने नहीं जा पाई, तो तुम मुझे थोड़ा सा भोजन दे दो।
मैं तुम्हें भोजन कहाँ से दे दूँ रानू, मैं भी तो दो दिन से घर पर बैठा हूँ और मेरे मिट्टी के बर्तन भी खराब हो रहे हैं। अगर तुम्हें भोजन चाहिए तो तुम मेरे मिट्टी के बर्तन बेच आओ, जो पैसे मिलेंगे उनमें से मैं थोड़े पैसे तुम्हें दे दूंगा, फिर तुम अपने लिए भोजन खरीद लेना।
लेकिन मिट्टू तोते भैया, चारों तरफ पानी भरा है, मैं मिट्टी के बर्तन कैसे बेचने जाऊंगी?
तो तुम अपने घर जाओ, अगर तुम मिट्टी के बर्तन नहीं बेचोगी तो वैसे भी तुम और तुम्हारा पति तो भूख से तड़प तड़प कर मर जाएंगे, इसलिए मेरी मानो तो बारिश की चिंता मत करो और मिट्टी के बर्तन बेचने के लिए चली जाओ। बारिश का मौसम है, मिट्टी के बर्तन हाथों हाथ बिक जाएंगे।
ठीक है मिट्टू तोते भैया, अगर आप कहते हो तो मैं मिट्टी के बर्तन बेचने चली जाती हूँ।
रानू चिड़िया मिट्टी के बर्तन लेकर बारिश में बेचने के लिए चली जाती है।
मिट्टी के बर्तन ले लो, अच्छी अच्छी डिजाइनों के मिट्टी के बर्तन ले लो, सस्ते अच्छे मिट्टी के बर्तन ले लो।
रानू की आवाज सुनकर पिंकी कौवी अपनी खिड़की से रानू को आवाज लगाती है।
अरे वाह, आज तो इस बारिश में मिट्टी के बर्तनों में खाना खाकर मजा ही आ जाएगा। अरे ओ बर्तन वाली, जरा इधर तो लेकर आओ, पक्के तो है ना ये बर्तन? हाँ हाँ बहन जी, ये बर्तन बहुत ही मजबूत हैं, आप खुद ही देख लो, बारिश में भी कैसे ये मिट्टी के बर्तन टिके हैं। आप एक बार खरीद कर तो देखिए। वैसे भी इस बारिश के मौसम में मिट्टी के बर्तनों में खाना खाने से सेहत बनी रहती है।
शाम तक रानू चिड़िया सारे मिट्टी के बर्तन बेच देती है और सारे पैसे ले जाकर मिट्टू तोते को दे देती है।
अरे वाह, तुमने तो शाम तक ही सारे मिट्टी के बर्तन बेच दिए। ये लो कुछ पैसे, इनसे तुम कुछ खरीद कर खा लेना और अपना पेट भर लेना। फिर रानू चिड़िया उन पैसों से कुछ फल खरीद कर लाती है और दोनों पति पत्नी मिलकर खाते हैं। फिर अगली सुबह हर रोज की तरह दोनों सहेलियां चूड़ियां बेचने जाती हैं। तब गोरी कौवी रानू से कहती है,
रानू तू अपनी चूड़ियों की दुकान मुझसे दूर लगाया कर, क्योंकि तेरी वजह से मेरे ग्राहक तेरे पास चले जाते हैं, जो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। लेकिन गोरी कौवी ऐसा तो बिल्कुल नहीं है, मेरी बिल्कुल भी बिक्री नहीं होती है, वो भी तेरी वजह से सब ग्राहक तेरे पास चले जाते हैं। ठीक है गोरी बहन, मैं अपनी दुकान दूर लगा लूंगी।
फिर उसके बाद रानू चिड़िया वहां से अपनी चूड़ियां ले जाकर दूर एक जगह बैठकर बेचने लगती है और गोरी कौवी भी वहीं जमीन पर चूड़ियां रखकर बेचने लगती है। तभी वहां गोरी के पास एक छोटा पक्षी आता है और वो गोरी से कहता है, आंटी जी ये मेरी माँ के लिए लाल वाली चूड़ियां दे दीजिए।
ये बीस रुपए की हैं, क्या तेरे पास इतने पैसे हैं भी?
मेरे पास सिर्फ दस रुपए हैं, मुझे दस रुपए की चूड़ियां दे दो।
क्या दस रुपए में कोई चूड़ियां आती हैं क्या? चल निकल यहाँ से।
आंटी दे दो ना चूड़ियां, मेरी माँ आंखों से देख नहीं सकती, मैंने ये दस ही रुपए जमा कर पाए हैं।
तू यहाँ से चुपचाप निकल जा, मुझे ही लूटने आया है क्या?
फिर वो छोटा चिड़ा रानू चिड़िया के पास आया और उसे अपनी माँ की सारी बातें बताईं।
बेटा ये चूड़ियां तुम अपनी माँ के लिए मेरी तरफ से ले जाओ, वो भी तो मेरी बहन की तरह है ना, और इन पैसों से तुम कुछ खा लेना।
फिर वो छोटा पक्षी चूड़ियां लेकर खुश होकर वहां से चला जाता है। रानू के अच्छे व्यवहार की वजह से उसकी सारी चूड़ियां आज भी बिक गईं, लेकिन गोरी कौवी की चूड़ियां आज भी नहीं बिकी। तब वो गुस्से से घर आकर कहती है,
बस अब बहुत हुआ, मैं अब और नहीं सहूंगी। मेरी बचपन की सहेली ने ही मुझे बर्बाद करने की कसम खा रखी है। मैं रानू को नहीं छोड़ूंगी। जरूर इसके पास कुछ जादुई शक्तियां हैं जिनकी मदद से ये अपनी सारी चूड़ियां बेच देती है।
गोरी कौवी रानू चिड़िया का राज जानने की कोशिश में लग गई। फिर हर रोज की तरह वो दोनों आज भी अपनी चूड़ियां बेचने लगी। तभी वो छोटा पक्षी रानू चिड़िया के पास आता है और वो अपने हाथों में कुछ लेकर आता है।
आंटी, ये माँ ने आपके लिए भेजा है।
रानू ने बड़ी ही उत्साह से वो पोटली खोली तो देखा कि उसके अंदर बहुत ही चमकदार से कंगन थे। बेटा, ये कंगन तो बहुत ही कीमती लग रहे हैं।
ये जादुई कंगन है और ये आपकी इंसानियत का उपहार है।
ये कहकर वो छोटा पक्षी वहां से गायब हो गया। तब रानू ने वो सोने के कंगन चूड़ियों की टोकरी में रखे। सोने के कंगन टोकरी में रखते सारी चूड़ियां सोने की हो गईं। ये देखकर रानू बहुत खुश हुई और उसने अपनी ये खुशी अपनी सहेली को भी बताना चाही। तब वो दौड़कर अपनी सहेली के पास आती है और उसे सारी बात बताती है। रानू, इन कंगनों पर मेरा हक है। लेकिन ऐसा क्यों गौरी बहन? वो छोटा पक्षी सबसे पहले मेरे पास आया था और मैंने उसे तेरे पास भेजा था, तो ये कंगन मेरे हुए ना? नहीं गौरी बहन, ये सोने के कंगन तो मेरे हैं। अगर आपको सोने की चूड़ियां चाहिए तो मैं वो दे दूंगी तुम्हें। मैं तुझसे बड़ी हूँ और वैसे भी तेरे तो बच्चे भी नहीं हैं, तो तू क्या करेगी इनका?
गोरी कौवी ने जबरदस्ती रानू के हाथ से वो कंगन छीन लिए और अपने घर आ गई। रानू भी चुपचाप अपनी सोने की चूड़ियां लेकर घर आ गई।
आखिरकार भगवान ने मेरी सुन ही ली। सच कहते हैं कि जब भगवान देता है तो छप्पर फाड़ कर देता है, और आज भगवान ने मुझे बहुत दे दिया। अब मैं सारी चूड़ियां सोने की बना दूंगी, फिर और चूड़ियां बाजार से खरीद लाऊंगी। वाह, मुझे तो मजा ही आ गया।
ये कहकर गोरी कौवी ने अपनी सारी चीजें एक जगह इकट्ठी की और पैसे भी रख लिए। फिर सोने के कंगन उस टोकरी में रखे, लेकिन सोने के कंगन जादुई थे, इसलिए उन्होंने उसका सारा माल गायब कर दिया। ये देखकर गोरी कौवी बहुत रोई और बहुत पछताई, लेकिन अब वो कर भी क्या सकती थी। उसके लालच ने ही उसे डुबा दिया। रानू चिड़िया अपने बेटे के साथ अपने घोंसले में बैठी हुई थी। रानू चिड़िया बहुत गरीब थी और बारिशों का मौसम शुरू होने वाला था। रानू चिड़िया का घोंसला भी कई जगह से टूटा फूटा था। ऐसे में एक दिन तोता उसके घर आता है। चिड़िया बहन, आप अभी तक यहाँ बैठी हो, जल्दी से मेरे साथ चलो।
मिट्टू तोते, तुम्हें कहाँ जाना है, पहले मुझे बताओ।
चिड़िया बहन, तुम्हें नहीं पता, jungle के महाराज जी ने सभी पक्षियों को महल में बुलाया है।
अच्छा, तो ये बात है, तभी मैं कहूँ कि कालू और गोरी सुबह सुबह कहाँ जा रहे थे।
चिड़िया, आप जल्दी से चलिए, मैं तो पहले ही लेट हो चुका हूँ। तोते की ये बात सुनकर चिड़िया अपने बेटे को उठाती है और महल की तरफ निकल जाती है।
पक्षियों, हमने एक प्रतियोगिता रखी है और वो प्रतियोगिता मिट्टी का घर बनाने की है। जो भी पक्षी बहुत ही सुंदर और मजबूत मिट्टी का घर बनाएगा उसे फसलों से भरा एक खेत दिया जाएगा। हाँ महाराज, हम सभी पक्षी इस प्रतियोगिता में भाग लेंगे और मिट्टी का मजबूत सा घर बनाएंगे। ठीक है, मैं एक हफ्ते बाद आप सभी के घर देखने आऊंगा, तब तक आप अपने लिए मिट्टी के मजबूत से घर बनाना। तोते महाराज की ये बात सुनकर सभी पक्षी बहुत खुश होते हैं और अपने अपने कामों में लग जाते हैं। तोते महाराज जी, मुझे तो ये घर बनाने की प्रतियोगिता थोड़ी सी अजीब लगी है। हाँ सैनिक, तुमने एकदम ठीक ही समझा है। मैंने ये प्रतियोगिता इनाम जीतने के लिए नहीं रखी है, बल्कि मैं चाहता हूँ कि सभी पक्षियों के पास मजबूत सा मिट्टी का घर हो, ताकि बारिश के मौसम में वो सुरक्षित रह सकें। वाह महाराज जी, आपने क्या दिमाग लगाया है। अब जंगल के सभी पक्षी इनाम जीतने के लिए घर बनाकर ही रहेंगे।
बस कालू जी बस, थोड़ा सा आराम कर लेती हूँ, मैं बहुत थक गई हूँ।
क्या गोरी, तुम्हें फसल से भरा खेत नहीं चाहिए जो तुम इतनी जल्दी हार मान गईं?
चाहिए ना कालू जी, वो खेत तो मुझे ही चाहिए। अगर हम इनाम जीत गए तो हमारे बच्चों के बच्चों को भी अनाज की कोई परेशानी नहीं होगी।
गोरी, ख्वाब तो इतने बड़े बड़े देख लिए, लेकिन अभी तक थोड़ी सी भी मिट्टी जमा नहीं की। अब जल्दी से उठ जाओ, नहीं तो सारी मिट्टी खत्म हो जाएगी।
कालू जी, हम तो दो हैं और वो रानू चिड़िया और कबूतर तोता वो तो अकेले अकेले हैं, तो सबसे पहले घर तो हमारा ही बनेगा।
गोरी, तुम ये मत भूलो, चिड़िया का एक बेटा है और कबूतर की पत्नी।
कालू जी, उस चिड़िया का बेटा कुक्कू और उस कबूतर की पत्नी लूसी तो कोई काम करती नहीं, वो तो सारा दिन घर में पड़ी रहती है।
ये कहकर वो दोनों मिट्टी लेने चले जाते हैं और इधर चिड़िया का बेटा कुक्कू अपनी मम्मा के साथ जाने की जिद कर रहा था।
मम्मा, मैं भी आपके साथ जाऊंगा और मिट्टी इकट्ठी करने में आपकी मदद करूंगा। नहीं कुक्कू बेटा, आप अपने दोस्तों के साथ खेलो, मैं खुद ही मिट्टी ले आऊंगी। मम्मा, मैं किसके साथ खेलूं? मेरा दोस्त तो अपने मामा के घर गया है और अभी तक वापस नहीं आया है।
ये सुनकर चिड़िया अपने बेटे को अपने साथ ले जाती है और कुक्कू भी अपनी मम्मा की मिट्टी इकट्ठी करने में मदद करता है।
कुक्कू बेटा, आप ज्यादा ज्यादा मिट्टी मत लेकर आओ, आपके चोट लग जाएगी।
शाम होने तक वो दोनों मिट्टी इकट्ठी कर लेते हैं और अपने घर ले आते हैं। उधर कालू और गोरी भी मिट्टी इकट्ठी करके घर ले आते हैं। गोरी, तुम बहुत बुरी हो, तुमने सारी मिट्टी मेरे ही सर पर रख दी और खुद तो खाली पंख हिलाकर आई हो।
हाँ, बस इतने में ही थक गए तुम। और उस चिड़िया को देखो, वो तो अकेली है, सारा काम खुद ही करती है, कुछ सीखो उससे।
हाँ गोरी, सब कुछ मुझे ही सीखने की जरूरत है, बाकी आपको तो एमए की डिग्री मिली हुई है।
अच्छा बस बस, चलो अब भोजन खाकर सो जाते हैं, घर बनाने का काम सुबह करेंगे।
फिर कालू और गोरी भोजन खाकर सो जाते हैं और इधर बेचारी चिड़िया अपना घर बनाने में लगी हुई थी।
मैं अभी से थोड़ा थोड़ा काम करना शुरू करूंगी, तभी मेरा घर बन पाएगा।
ये कहकर चिड़िया अपना घर बनाने लगती है। वो रोजाना थोड़ी थोड़ी मिट्टी लाती और अपना घर बनाती। इसी तरह एक हफ्ते का समय बीत जाता है और सभी पक्षी अपना अपना घर बना लेते हैं। चिड़िया, हम सब पक्षियों ने मिट्टी से घर तो बना लिए, लेकिन ना जाने महाराज जी किसके घर को देखकर इनाम देंगे।
तोते भैया, मिट्टू महाराज कल इसका फैसला कर देंगे, आप क्यों परेशान होते हो?
ठीक है चिड़िया, अब मैं चलता हूँ, मुझे घर में थोड़ा काम है। तोता वहाँ से चला जाता है। तभी उसकी नजर कालू और गोरी के घर पर पड़ती है। वो दोनों तो आपस में लड़ रहे थे।
कालू जी, आपने ये कैसा घर बनाया है? ये तो अभी से कमजोर सा लग रहा है।
मैं क्या करूं, मुझे जैसा घर बनाना आता था मैंने बना दिया। अगर तुम्हें इससे भी अच्छा घर बनाना आता है तो तुम खुद ही बना लो, मुझसे मत लड़ो। गोरी को अभी घर बनाने में कालू की कोई गलती नहीं है। तुम दोनों ने बेकार मिट्टी से घर बनाया है तो ये मजबूत कहाँ से बनेगा, इसलिए तुम तो इनाम लेने के बारे में भूल ही जाओ। ये कहकर तोता वहाँ से चला जाता है और गोरी कौवी को तो बहुत गुस्सा आ रहा था।
कालू जी, अब हम घर दोबारा तो नहीं बना सकते और हम इस बेकार घर से इनाम तो कभी नहीं जीतेंगे, तो मैंने कुछ सोचा है।
क्या गोरी, जल्दी बताएं, आपने क्या सोचा है?
कालू जी, चिड़िया को उसके घर से निकाल देते हैं और हम उसके घर में रहते हैं, तब महाराज जी सोचेंगे कि वो घर हमने बनाया है।
हाँ हाँ गोरी, ये तो बिल्कुल सही आइडिया है। मैंने देखा है चिड़िया के घर को, उसने बहुत ही मजबूती से अपना घर बनाया है, परंतु हम रानू चिड़िया को घर से निकालेंगे कैसे?
बस कालू जी, आप घर पर ही रहो, चिड़िया का इंतजाम तो मैं करके आती हूँ।
ये कहकर गोरी कौवी चिड़िया के पास आती है और उससे कहती है,
चिड़िया बहन, मेरा बेटा ना जाने अपने मामा के घर से कहाँ गुम हो गया है। घबराइए मत गोरी बहन, कालू भैया कहाँ हैं? कालू जी, वो तो सुबह से ही मेरे बेटे को ढूंढने के लिए गए हैं, लेकिन अभी तक कोई भी खबर नहीं आई। गोरी बहन, तुम चुप हो जाइए, तुम्हारे बेटे को कुछ नहीं होगा। कालू भैया तुम्हारे बेटे को ढूंढ लाएंगे।
चिड़िया बहन, अब मेरा घर में बिल्कुल भी मन नहीं लग रहा है, पर मैं क्या करूं, रात के अंधेरे में जाने में डर भी तो लग रहा है, इसलिए मैं तुम्हारे पास आई हूँ। तुम मेरे साथ मेरे बेटे को ढूंढने के लिए चलो।
पर गोरी बहन, मैं अपने बेटे को अकेला नहीं छोड़ सकती, वो अभी सो रहा है।
ना मत कीजिए चिड़िया बहन, मैं आपके पास बहुत ही उम्मीदों से आई हूँ, ये सोचकर कि आप मना नहीं करेंगी, इसलिए आप अपने बेटे को अपने साथ लेकर चलिए।
ठीक है गोरी बहन, मैं आपके बेटे को ढूंढने के लिए आपके साथ चलती हूँ।
फिर रानू चिड़िया गोरी कौवी के साथ चली जाती है। गोरी कौवी उन्हें जंगल से दूर ले जाती है और एक टूटे फूटे घर के पास आकर रुक जाती है।
चिड़िया, हम एक बार अपने बेटे को इस पुराने से घर में देख लेते हैं, क्या पता वो रास्ता भटकते भटकते यहाँ आ गया हो। ठीक है गोरी बहन, अभी हम अंदर जाकर तुम्हारे बेटे को देखते हैं।
फिर वो दोनों उस पुराने घर के अंदर जाती हैं, लेकिन गोरी कौवी बड़ी ही चालाकी से पीछे रह जाती है और रानू चिड़िया के आगे जाती वो बाहर से दरवाजा बंद कर देती है।
अब दोनों माँ बेटे इसी घर में मरते रहो। अब लकड़ी का घर भी हमारा और फसल से भरा खेत भी हमारा।
गोरी बहन, दरवाजा खोलो, आपने हमें इस घर के अंदर बंद क्यों किया है? प्लीज गोरी बहन, दरवाजा खोलो।
चिड़िया, अब तो दरवाजा इनाम लेने के बाद ही खुलेगा, तब तक आप यहीं पर बंद रहो।
ये कहकर गोरी कौवी अपने घर चली जाती है और घर जाकर कालू से कहती है,
चलो कालू जी, उस चिड़िया के घर चलते हैं।
लेकिन गोरी, वो चिड़िया कहाँ गई? कहीं वो वापस ना आ जाए।
नहीं कालू जी, मैंने उसका पक्का इंतजाम कर दिया है। प्रतियोगिता खत्म होने से पहले वो यहाँ नहीं आएगी।
फिर कालू कौवा और गोरी कौवी चिड़िया के घर में आकर सो जाते हैं। सुबह भी हो जाती है। अगले दिन राजा जी सभी पक्षियों के घर देखने आते हैं और सब पक्षी उन्हें अपना अपना घर दिखाते हैं। देखो महाराज जी, मैंने बहुत ही अच्छी मिट्टी से अपना घर बनाया है और मेरा घर बहुत ही मजबूत है। हाँ तोते, तुम्हारा घर मजबूत तो है, लेकिन इतना भी नहीं कि हम तुम्हें इनाम दे सकें। ये कहकर तोते महाराज कबूतर का घर देखने आते हैं और उसका घर भी उन्हें पसंद नहीं आता। फिर वो कालू कौवे के घर आते हैं।
देखें महाराज जी, देखें, मैंने कितना सुंदर और मजबूत मिट्टी का घर बनाया है। ऐसा घर तो आपको पूरे जंगल में कहीं नहीं मिलेगा।
वाह गोरी कालू, आपने घर तो बहुत ही मजबूत बनाया है। वैसे देखने में तो आप दोनों बहुत ही कामचोर लगते थे।
तो महाराज जी, हमें इनाम में हमारा फसल का खेत दे दीजिए।
गोरी बहन, इनाम देने का तो एक बहाना था, मैंने आप सबसे झूठ बोला था।
क्यों महाराज जी, आपने ऐसा झूठ क्यों बोला?
आप सब मुझे माफ कर दीजिए। वो क्या है ना, तेज बारिश और तूफान में तिनके के घर टूट जाते थे और कई पक्षियों की मौत भी हो जाती थी, इसलिए मैंने आप सबसे पक्के और मजबूत घर बनाने के लिए झूठ बोला था। ये कहकर तोते महाराज वहां से चले जाते हैं। उनकी बातों पर गोरी कौवी को तो गुस्सा आ रहा था।
कालू जी, अब मैं इस तोते महाराज की कभी भी बात नहीं मानूंगी। कोई ऐसा भी झूठ बोलता है क्या भला?
हाँ गोरी, अब तुम उस बेचारी चिड़िया को भी उस बेकार से टूटे फूटे घर में से बाहर निकालो।
कालू जी, आप ही जाओ, मेरी तो उस चिड़िया से नजर मिलाने की हिम्मत भी नहीं हो रही।
फिर कालू kauwa chidiya को घर से बाहर निकालता है और उससे माफी मांगता है और उसे तोते महाराज की सारी बातें बताता है।
ये तो तोते महाराज ने बहुत अच्छा किया, इससे जंगल के पक्षियों को कोई भी परेशानी नहीं होगी और तेज तूफान में वो सुरक्षित रहेंगे।
चिड़िया बहन, अब तुम जाओ, जाकर अपनी मिट्टी के घर में रह सकती हो और मैं और गोरी अपने टूटे फूटे घर में रह लेंगे।
नहीं कालू भैया, अब तुम ही उस घर में रहो, मैं अपने लिए दूसरा मिट्टी का मजबूत सा घर बना लूंगी।
ये कहकर मीनू चिड़िया मिट्टी लेकर आती है और अपना घर बनाने लगती है। कुछ ही देर में उसका मिट्टी का घर बनकर तैयार हो जाता है। फिर वो उसमें अपने बेटे कुकू के साथ खुशी खुशी रहने लगती है।